ओके, नेक्स्ट सेशन पर घुसते हुए हम लोग ये देखेंगे कि अभी तक ये चुके देख चुके थे कि प्रॉपर्टीज़ क्या होता है, टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टीज़ क्या होता है। अब देखेंगे कि स्टेट ऑफ postulate का मीनिंग क्या होता है। उससे पहले हमें ये जान लेना होगा कि प्योर सब्सटेंस का मतलब क्या होता है। इसमें दो तीन वर्ड को देखना है। ओके, पहले देखना है कि एक तरह होमोजेनियस होना चाहिए फर्स्ट, सेकंड देखना है कि इनवेरिएबल होना चाहिए। ये दोनों किस पर डिपेंड है? ये दोनों केमिकल कंपोजिशन पर डिपेंड है। तो ये हो गया थर्ड नंबर। तो पहले ये जो केमिकल कंपोजिशंस होना चाहिए वो होमोजेनियस होना चाहिए, ये केमिकल कंपोजिशंस इनवेरिएबल होना चाहिए, मतलब वेरी नहीं करना चाहिए किसी भी टेम्परेचर और प्रेशर के साथ। ओके, तो यहाँ पे पैरामीटर्स कुछ भी हो सकता है, चाहे वो प्रेशर हुआ, वॉल्यूम हुआ, टेम्परेचर हुआ, या कुछ भी फिजिकल कंडीशंस पे। आगे लिखा हुआ थ्रू आउट इट मास, ये हो गया चौथा वर्ड। तो केमिकल कंपोजिशंस किसका? कोई भी एक सर्टेन मास का। ओके, इस सर्टेन मास में केमिकल कंपोजिशंस होमोजेनियस और इनवेरिएबल होना चाहिए। ये है प्योर सब्सटेंस का डेफिनेशन जो तुमको हर जगह मिलेगा। आगे सेकंड पॉइंट हम देखते हैं क्या चाहिए, कोई एक सिस्टम, क्योंकि बात हो रहा है एक सिस्टम, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं thermodynamics, उसमें एक सिस्टम होगा और सिस्टम जो है हमारा उसमें अगर कोई सिंगल फेज है, सिंगल मतलब तीन तरह का फेज होता है, एक फेज हो सकता है लिक्विड फेज, दूसरा हो सकता है वेपर फेज और तीसरा हो सकता है सॉलिड फेज। thermodynamics लिक्विड और वेपर फेज में काम करता है। तो सिंगल फेज कोई भी सिंगल, चाहे वो सॉलिड भी क्यों नहीं हो सकता, आइस हो सकता है हमारा है, तो कोई भी एक फेज है, लेकिन जैसे लिक्विड एक सिंगल फेज है, वेपर एक सिंगल फेज है, सॉलिड एक सिंगल फेज है, दोनों को मिला दें हम लोग हैं तो ये बन सकता है डबल फेज, क्योंकि लिक्विड वेपर डबल हो गया। अगर तीनों मिल जाए लिक्विड वेपर और सॉलिड, ये बन जाएगा ट्रिपल फेज। सिंगल फेज मतलब कोई एक भी फेज हो, जैसे गैसियस हो, चाहे लिक्विड हो या सॉलिड हुआ, उसे हम होमोजेनियस सिस्टम कहेंगे। सिस्टम मतलब कोई भी अब फेज है तो कुछ तो सब्सटेंस होगा, तो कोई भी एक सब्सटेंस का कोई एक सिंगल फेज हो तो उस सिस्टम को हम होमोजेनियस बोल सकते हैं। थर्ड पॉइंट है कि कोई मिक्सचर है, यहाँ तो सिंगल फेज मतलब कोई भी एक फेज पे। अब बात करते हैं मिक्सचर। अब फेज भी बहुत से हो सकता है, हमारे फेज है तो बहुत सारी चीज इसके अंदर हो सकता है, जैसे एयर। ओके, अब एयर में बहुत सारा कंपोजिशन हो सकता है, ऑक्सीजन होता है, सी ओ टू होता है, नाइट्रोजन होता है, हीलियम होता है। तो ये एयर में भी तो केमिकल कंपोजिशंस है, लेकिन सिंगल फेज में, कौन सा फेज में? गैसियस के फॉर्म में है।
अब बात करते हैं कोई मिक्सर है और वेरियस केमिकल कंपाउंड्स का है, अल्सो ए प्योर सब्सटेंस बोल सकते हैं अगर मिक्सर होमोजेनियस है, मतलब मिक्सर होमोजेनियस होता है। आखिर दिखाते हैं कि आखिर होमोजेनियस क्या होता है। यहाँ पे दो तस्वीर को हम लिए हैं, देखो कोई एक एलिमेंट है ग्रीन से दिखाया गया, ये कंपाउंड से मतलब दो अलग-अलग एलिमेंट से मिलकर बना हुआ कंपाउंड है। अब मिक्सर है तो मतलब एक एक से ज्यादा एलिमेंट या एक एक से ज्यादा कंपाउंड, तो अभी एक से ज्यादा यहाँ पे कोई एक एलिमेंट और कंपाउंड को हम मिला दिए हैं। तो देख लो कि यहाँ पे क्या चीज, यहाँ पे जो अरेंजमेंट है, देखो यहाँ पे ब्लू है, यहाँ पे ब्लू है, यहाँ पे ब्लू है, इसका जो अरेंजमेंट है वो कैसा है। और इसमें देखो कैसा अरेंजमेंट है, मतलब ब्लू एक जैसा जाकर बैठ गया, यहाँ पे एक जगह, जगह बैठ गया, यहाँ पे एक जगह बैठ गया। जस्ट लाइक पानी ले लो और वाटर के ऊपर तुम डाल दो पेट्रोल या डीजल, तो क्या देखो कि ऊपर पेट्रोल तैरते रहेगा। इसका मतलब क्या, इसका, इसका सारा मॉलिक्यूल्स वो एक जगह एकुमुलेट हो गया, मतलब पानी से अच्छा मिक्स नहीं हुआ है। तो ये एग्जाम्पल हो गया मान लो पानी और पेट्रोल या डीजल का, तो इसको बोलते हैं हेट्रोजीनियस। और होमोजीनियस मतलब होता है कि मॉलिक्यूल्स अच्छा से मिल जाना। आइए थोड़ा एग्जाम्पल लेते हैं, ठंडा का मौसम है, चाय का एग्जाम्पल लेते हैं। ये चाय हुआ, ये हमारा चीनी हुआ और ये हमारा चायपत्ती हो गया। ये तीन चीज से हमारा चाय रेडी हो रहा है, मतलब पानी हो गया और चायपत्ती और चीनी। ये हमारा चाय हो गया। आई इसको क्रॉस, इसको बोलते हैं हेट्रोजीनियस। आखिर क्या बात है कि इसको को नहीं माना गया है होमोजीनियस। यहाँ पे जो चीज मिलाया गया चायपत्ती, पानी और चीनी, ये सब का सब चीज घुल गया है, लेकिन घुलने के बाद जो चीज निकल गया, चाय अगर चाय ऐसे यूज करते हैं, चाय छलनी यूज करते हैं हम लोग हैं और क्या कहते हैं, चाय पत्ती को अलग करने के लिए, अगर चाय पत्ती को भी इसमें हम छोड़ दें एग्जाम्पल के लिए हम लोग हैं, तो ये चीज हमारा बन जाएगा हाइड्रोजन, क्योंकि चाय पत्ती तो घुला नहीं। हाँ, चाय पत्ती के अंदर जो उसका एलिमेंट था जो कि एक लाल कलर का जो दे देता वो हमको बन गया होमोजेनियस। उसी तरह से अगर दूध का छाली दे देते इसके ऊपर, यहाँ पे एग्जाम्पल दूध का देते हैं छाली, तो दूध तो घुल गया लेकिन छाली नहीं घुल पाता है, तो क्या जो इसका जो मक्खन है छाली, वो उसको बना देगा हेट्रोजेनियस सॉल्यूशन। तो ये हमारा होमोजेनियस और हेट्रोजेनियस में बीच में अंतर था। आगे चलते कुछ क्वेश्चन उठाते हैं। क्या एयर प्योर सब्सटेंस में आता है? जबकि हम प्योर सब्सटेंस को ये बोलते हैं क्योंकि उसमें यूनिफॉर्म केमिकल कंपोजिशन होता है। एयर प्योर सब्सटेंस है, जबकि एयर में एक चीज नहीं होता है, एयर में बहुत सारा केमिकल कंपोजिशन होता है, मिक्सर होता है, ऑक्सीजन का, CO2 का, हाइड्रोजन का, हीलियम्स का, नाइट्रोजन्स का। लेकिन इसको इसलिए प्योर सब्सटेंस बोलते हैं कि थ्रू आउट की भी किसी भी temperature, pressure, temperature, volume, temperature पे इसका जो यूनिफॉर्म केमिकल कंपोजिशन रहता है, मतलब कभी ये बदलता नहीं है, तो इसको पूरा का पूरा हम एज ए प्योर सब्सटेंस मानते हैं, मतलब ये एक तरह का हमारा इस कंडीशन के ये हमारा होमोजेनियस है। हाँ, ऐसा होता कि ऑक्सीजन क्या होता, सॉलिड के फॉर्म में रहता, तब ये नहीं होता, क्योंकि ये तीनों तो गैस के फॉर्म में था और ये सॉलिड के फॉर्म में इसमें मिल चुका है, लेकिन हेट्रोजीनियस के फॉर्म में रहता, तो ये हमारा ये प्योर सब्सटेंस नहीं है। जैसे स्टीम और वाटर, ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा प्योर सब्सटेंस। क्यों? क्योंकि स्टीम और वाटर, क्योंकि ये तो भाप है और ये वाटर ये भाप और लिक्विड के फॉर्म में है, लेकिन केमिकल कंपोजिशन स्टीम का है वो H2O है और वाटर भी H2O हो, तो थ्रू आउट इसका जो मास है केमिकल कंपोजिशन H2O H2O ही रहेगा। हाँ, ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा तापमान देने पर और प्रेशर देने पर ये H2O बदल के NO2 बन जाता है, एग्जांपल ले रहे हैं, तो ये कहलाता नॉट प्योर सब्सटेंस, क्योंकि केमिकल कंपोजिशन थ्रू आउट यूनिफॉर्म नहीं है, बदल गया है। आइए एग्जांपल टू, एयर और वाटर, क्या वाटर वेपर क्या प्योर सब्सटेंस है? जवाब नहीं, क्योंकि एयर हो गया ये सारा चीज और वाटर वेपर जो वाटर के कंडीशंस में है तो ये वेरिएबल नहीं है हमारा, ये वेरिएबल है। असल में डिफाइन क्या था, इनवेरिएबल होना चाहिए, तो वाटर वेपर हमारा बदलते रहता है। यहाँ पे देखो कि इनवेरिएबल लिखे हुए हम यहाँ पे हैं, इनवेरिएबल होना चाहिए। तो वाटर वेपर जो है और एयर ये एक दूसरे के साथ प्योर सब्सटेंस नहीं है। ओके, आइस और वाटर बिल्कुल होगा, क्योंकि आइस जो है वो H2O है और वाटर वेपर भी H2O है, तो केमिकल कंपोजिशन एक है, तो ये हमारा प्योर सब्सटेंस होगा। इ-, यही प्योर सब्सटेंस को समझने के बाद हम आते हैं स्टेट ऑफ postulate का मतलब क्या होता है, ये असल क्या है। सबसे पहले वर्ड को, यहाँ पे वर्ड को फोकस करोगे, यहाँ पे लिखा हुआ स्टेट, स्टेट का मतलब फिजिकल कंडीशन, जो हम इससे पहले प्रीवियस वीडियो में डाले थे फिजिकल कंडीशन, तो ये हमारा रहता, ये हमारा फिजिकल कंडीशंस है। Okay, physical conditions of systems. और क्या क्या एग्जाम्पल हो जाता है, जैसे कि pressure, volume, temperature, so on, ये इसका हो जाता है physical condition. Of pure substance मतलब जो थ्रू आउट होमोजेनियस के फॉर्म में रहता है, इनवेरिएबल केमिकल कंपोजिशन रहता है थ्रू आउट इट्स मास। तो कोई भी स्टेट, कोई भी सिस्टम का कोई एक मास है और उसका एक प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर कुछ भी इसका फिजिकल कंडीशन होता है। Of a given mass, mass यहाँ पे हम लिख दिए हैं, can be fixed by the specifying two properties provided the system in equilibrium, this is called two property rule. मतलब कि किसी चीज को, प्रॉपर्टीज को स्पेसिफाइंग करने के लिए एटलीस्ट कम से कम दो प्रॉपर्टीज का होना जरूरी होता है, उसी को बोलते हैं टू प्रॉपर्टी रूल्स। इसी का नाम है स्टेट postulate या स्टेट ऑफ द postulate. मतलब कि स्टेट को इक्विलिब्रियम कंडीशंस में होने के लिए कम से कम भी यहाँ पे प्रॉपर्टीज है कि कम से कम दो प्रॉपर्टीज उसको डिफाइन होने के लिए होना चाहिए, ताकि वो हमारा कंडीशन इक्विलिब्रियम हो जाएगा।
Other properties can be calculated, D होगा, from the available thermodynamics relations. इसके अलावा जो अदर प्रॉपर्टीज, जैसे कि अगर मान लो कि कोई हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं, जैसे कि कोई भी एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ये हो गया प्रोसेस वन से टू प्रोसेस जा रहा है पी एंड वी का, तो दो प्रॉपर्टीज एटलीस्ट किसी भी स्टेट को समझने के लिए, ये मान लो स्टेट वन है तो इसका प्रेशर और इसका वॉल्यूम, इसका भी, इसका भी प्रेशर, इसका भी वॉल्यूम, तो हर पॉइंट पे एक प्रेशर P1 और V1 होगा, इसलिए यहाँ पे भी हमारा P2 और V2 होगा। तो एटलीस्ट टू प्रॉपर्टीज रूल होना चाहिए, कम से कम इसको बोल सकते हैं आम भाषा में टू डिग्री ऑफ फ्रीडम भी बोल सकते हैं कि कम से कम दो फिजिकल क्वांटिटी एटलीस्ट चाहिए इसको स्पेसिफाई करने के लिए, इसके प्रॉपर्टीज को। अब हमको टेम्परेचर निकालना होगा, तब थर्ड यहाँ पे लिखा हुआ ना अदर प्रॉपर्टीज, तो अदर प्रॉपर्टीज को निकाल सकते हैं थर्मोडायनेमिक रिलेशन से। तो यही सब हम रिलेशंस निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं thermodynamics से, ताकि हम फाइनल ये देख सके कि जब हम, क्योंकि thermodynamics होता है कि वर्क, हीट को वर्क में कन्वर्ट करना, तो कैसे हम वर्क को हीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, सॉरी हीट को वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, और कन्वर्ट करते वक्त कौन-कौन सा पैरामीटर, कौन-कौन सा प्रॉपर्टीज वेरिएबल्स हो सकता है, बदल सकता है, और हम मैक्सिमम वर्क आउटपुट निकाल सकते हैं। तो ये असल में हो गया स्टेट पोस्टुलेट, और इस ये किसका होता है, प्योर सब्सटेंस का हमारा होता है। तो यही था आज का मतलब कि क्या होता है स्टेट पोस्टुलेट। और हम नेक्स्ट वीडियोस के बाद आगे हम कंटिन्यू करें। अब जो हमारा जैसे प्रॉपर्टीज हो गया, क्योंकि अब हमको कम से कम एटलीस्ट दो प्रॉपर्टी चाहिए, तो अब हम जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो thermodynamics का डिस्कशन होगा वो होगा टेम्परेचर। नेक्स्ट वीडियो हम टेम्परेचर को समझाएँगे कि टेम्परेचर क्या होता है, इसको कितना टाइप्स को हम कैलकुलेट कर सकते हैं, किस किस मेथड से टेम्परेचर को निकालते हैं, जिसमें केल्विन का मेथड और फ़ारेनहाइट मेथड, ये सब हमारा मेथड आता है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो टेम्परेचर पे निकाल के दिखाएँगे।